Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आपको पता ही है कि हमारा डे वन का सीरीज चल रहा है एंड I think आज हमारी सेवन्थ क्लास है। इसके पहले हमने सिक्स क्लास में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किया है, जिसने भी नहीं देखा है प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप जाकर देख सकते हो, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। हमने 2018 का कर लिया है, 2019 का कर लिया है एंड अभी हम कर रहे हैं जो आपका दिसंबर 2022 में ऑनलाइन पेपर हुए थे इस तरीके से। और ऑनलाइन पेपर आपका कम से कम 15 से 20 दिन चला था, I think 15 से 17 दिन। तो वो पूरा का पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना है, ठीक है। तो बस आज हम कर लेते हैं, बाकी कल से हम मैंने सोचा है कि एक एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम 60-60 क्वेश्चंस या तो दो पार्ट में बट वन डे में ही कंप्लीट करें, ठीक है। और जो लोग भी वन लाइनर के लिए बोलते हैं, आपको उसके लिए वन लाइनर के लिए तो परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि वो तो मुश्किल से आपका एक घंटा लगेगा या डेढ़ घंटा लगेगा उसको पढ़ने में, क्योंकि उसमें आपके सामने ये ऑप्शंस ऐसे नहीं रहेंगे ना, डायरेक्ट आपने क्वेश्चन पढ़ा उसका आंसर देखा इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब आपने कर ही दिया होगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, और हिंदी इंग्लिश दिखाने की कोशिश करती हूँ मैं, बट क्या है ना कि ऑनलाइन में क्या होता था कि ये पेपर उसी तरीके से आया था, इंग्लिश एंड नीचे हिंदी है। तो who among the following said English education has enslaved us, मतलब अंग्रेजी शिक्षा ने हमको गुलाम बना दिया है। तो इसका नाम तो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि किसने ऐसा कहा था कि अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बनाया है, तो वो है हमारे महात्मा गांधी जी, ठीक है, और कोई नहीं है इसमें से। ये फैक्ट वाले क्वेश्चंस हैं और फैक्ट वाले क्वेश्चंस आपको हमेशा याद होना चाहिए, उसमें तुक्का नहीं लगता है। चलिए दूसरा क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये आप देख सकते हो कि दिसंबर वाले में ना बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पूछे थे, जैसे कि भारत में चार पुरातात्विक स्थलों के नाम दिए गए हैं, तो चलो चारों के चारों हैं पुरातात्विक, बट इसमें से आपको बताना है उत्तर से दक्षिण दिशा में, ये तो सभी को पता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, तो मतलब नॉर्थ से साउथ में, ठीक है, उत्तर से दक्षिण दिशा में बताना है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि भीमबेटका कहाँ पे है, उत्तर में है कि दक्षिण में है, हुंसगी, बुर्ज होम, तो इस तरीके से आपको एक क्रम में लगाना है। तो पता तो सभी को होगा, बट क्रम में लगाकर बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। देखो सबसे पहले तो मैं आपको उत्तर का बता सकती हूँ, बुर्ज होम जो कि जम्मू कश्मीर में है। आपने इंडिया का मैप देखा होगा इस तरीके से, यहाँ पर हमारा जम्मू कश्मीर है, आपको पता ही है, और ये नॉर्थ में है, तो आप एलिमिनेट कर सकते हो अगर आपको एक भी पता है तो। बुर्ज होम हमारा सबसे ज़्यादा उत्तर में है, तो डी तो होगा ही सबसे पहले, और कुछ हो चाहे ना हो, ये भी खत्म, ये भी अपने आप आंसर आ गया। भले से एग्जामिनर ने क्वेश्चंस को टफ बनाने की कोशिश की थी, बट अगर आपको एक भी पता है आप आराम से आंसर निकालोगे। बुर्ज होम के बाद से आपका आएगा भीमबेटका, जो कि एमपी में है, मध्य प्रदेश, ठीक है, ये हो गया। एंड आपको पता है हुंसगी कर्नाटक में है, ठीक है, तो ये हमारा चला जाएगा कर्नाटक में। और पय्यमपल्ली का I think Tamil Nadu या फिर केरल ये हो सकता है, I am not sure, but आपको एक क्रम में लगाना है, तो इस तरीके से आपका राइट आंसर फोर हो जाएगा। भीमबेटका मध्य प्रदेश यहाँ पर है आपके पास, आपका कर्नाटक आपका यहाँ पे है, आप खुद देख सकते हो, ये बी से भीमबेटका, ये जम्मू कश्मीर, तो इस तरीके से उत्तर से दक्षिण में सबसे नीचे है आपका पय्यमपल्ली, तो आप सबसे नीचे से भी एलिमिनेट कर सकते हो। पय्यमपल्ली ए ऑप्शन बस यहीं पे मिलेगा, ठीक है, तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। Option number four will be right. और ये हमारा थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन ये मिलान करने वाले होते हैं, प्लस इसमें आपको नंबर याद है तो ठीक है, नहीं तो फिर तो इसमें तुक्का ही लगाना पड़ेगा। बट मैं तो ये बोलूँगी कि आपके पास समय है तो आप रट लेना ये सारे नंबर्स, ये रटने वाला क्वेश्चन है इसलिए मैं बोल रही हूँ, ठीक है। थर्ड का क्वेश्चन देखिए, वही सेम चीज़ है, एक भी पता है तो आराम से आंसर निकलेगा। भारत में प्राचीन समय के संदर्भ में निम्नलिखित का मिलान करो और उपयुक्त विकल्प का चुनाव करो। यहाँ पर आपके ए बी सी डी हैं, संगम साहित्य की रचना, पश्चिमोत्तर में सिकंदर का आक्रमण, हर्षवर्धन का शासन, स्वयं तसांग का भारत आगमन, और यहाँ पर कुछ नीचे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो एक भी पता हो तो चलो एलिमिनेट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको ये तो पता ही होगा कि संगम साहित्य की रचना नहीं पता है तो भी ऐसे पता कर लो, मतलब याद कर लो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संगम साहित्य की रचना 300 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी, ये आपको याद रखना है, 300, ठीक है। तो ये एक हमारा दूसरा, चलिए एलिमिनेट करते हैं, ये भी खत्म, ये भी खत्म। अब दो पॉसिबल, दो आंसर है तो पॉसिबिलिटीज होगी 50-50 का सही होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। उसके बाद से पश्चिमोत्तर में सिकंदर का आक्रमण आपका पहले से हो जाएगा, 327 से 325 ईसा पूर्व हो गया बी का पहला, तो ये भी खत्म, आपका तीसरा सही हो जाएगा। एंड हर्षवर्धन का समय आपका 606 से 647, स्वयं तसांग का भारत आगमन 630 से 643। तो ये आप देख सकते हो काफ़ी कुछ लोगों को डिफिकल्ट लगता है, बट मुझे ऐसा लगता है कि आपको सब कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसमें संगम साहित्य याद रख लो, हर्षवर्धन का शासन याद कर लो, एटलीस्ट दो अपने हिसाब से आप याद कर लो, ताकि कहीं पर भी क्वेश्चंस आए तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फोर क्वेश्चन देखिए, चोलकालीन चोलकालीन कांस्य मूर्तियां लुप्त मोम तकनीक से बनाई जाती थी। तो इस तकनीक का अनुसरण करते हुए सबसे पहले प्रतिमा बनाने हेतु किस पदार्थ का प्रयोग किया गया था? मिट्टी, मोम, पिघली हुई धातु या फिर पक्की मिट्टी, जिसको हम टेराकोटा बोलते हैं। चलो एक बार इंग्लिश भी, हाँ इंग्लिश भी दिख ही रहा है। तो फोर का हमारा क्या आंसर होगा बताइए, किस पदार्थ का प्रयोग होता था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वो है हमारा मोम, वैक्स, ठीक है। याद कर लेना क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ सकता है इस बार भी। फिर फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा कथन सुलह कुल के विचार के बारे में सत्य है बताइए। सुलह कुल के विचार के बारे में इसमें से कौन सा कथन सत्य है? आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, फिर नीचे भी ऑप्शंस हैं, उसमें से आपको एलिमिनेट करना होगा। तो यह विचार नैतिकता, ईमानदारी, न्याय, शांति की व्यवस्था पर केंद्रित था। जी हाँ, सुलह कुल का मतलब शांति बनाए रखो। फिर इस विचार के इर्द गिर्द शासन दर्शन बनाए बनाने का भी प्रयास किया गया था, ये भी बात सही है। और शासन के इस सिद्धांत का जहांगीर और शाहजहां ने पालन नहीं किया। अकबर तो पालन करता था, बट जहांगीर और शाहजहां शाहजहां ने पालन नहीं किया। विभिन्न धर्मों के लोगों के बीच थोड़ा भेदभाव आवश्यक था। जी नहीं, सुलह कुल का मतलब था कि सभी धर्म के लोग एक साथ बैठकर अपना पूजा जो भी काम करना है एक साथ कर सकते हैं, तो भेदभाव वाला तो कोई सवाल ही नहीं था। तो डी छोड़ के तीनों की तीनों बातें सही हैं।
तो चलिए हमारा कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, हाँ फर्स्ट ए बी सी, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन देखिए, ये आपका एजर्शन एंड रीजन वाला क्वेश्चन है, ठीक है, और ये इस बार भी आएगा ही, इस बार क्या, ये तो ट्रेंड चल चुका है कि ये क्वेश्चन आएगा। सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, ए और बी आपको पढ़ना है, बताओ रीजन क्या सही लिखा है या नहीं। मुर्शिद कुली खान ने बंगाल के राजस्व का बड़े पैमाने पर पुनर्निर्धारण करने का आदेश दिया, बात एकदम सही है। क्यों आदेश दिया? क्योंकि वो बंगाल में मुगल प्रभाव को कम करना चाहता था। रीजन एकदम सही लिखा हुआ है, कुछ और ऐसा लिखा होता उटपटांग सा तो वो रीजन नहीं होता, बट यहाँ पर सीधा रीजन लिखा हुआ है, तो हम जाएंगे फर्स्ट के साथ, ठीक है। चलिए, तो आप सभी का समय भी बचता रहे इसलिए मैं जहाँ पे ज़रूरी है वहाँ पर मैं एक्सप्लेनेशन जरूर करती हूँ, ठीक है। सेवन क्वेश्चन देखो, निम्न में से हड़प्पन मुहर के बारे में कौन सा कथन सही है? हड़प्पा सील्स के बारे में बताना है क्या चीज़ें सही हैं, तो चलो देख लेते हैं। सबसे पहले ये तो सभी को पता होगा कि हड़प्पा सभ्यता संस्कृति के लोग पत्थरों से मुहर बनाते थे, ए तो होगा ही, तो जहां जहां ए, ये तो इसमें तो है ही, ये वाला बस हटा दो, ठीक है, ये हमारा करेक्ट हो गया, एक लाइन ए वाला ऑप्शन सही हो गया। अब हम जाएंगे नेक्स्ट, मुहर सामान्यतः गोलाकार होती थी, मतलब seals were generally of circular shape, ऐसे, ये बात गलत है, बी नहीं होगा, ठीक है। मुहर में एक जानवर की आकृति गढ़ी होती थी, यस, एनिमल्स कार्व्ड होते थे उस पर, ठीक है, तो हमारा ए एंड सी सही है, तो हम जाएंगे फोर के साथ, ठीक है। हमारा इसमें क्या सही है, ए एंड सी, ये नोट कर लेना जिसको ना पता हो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए एट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? याद रखना, इस पे ध्यान देना, सही नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मैं आपको बता रही होती हूँ, मेरे माइंड में चल रहा था वो होता है कुछ और, लगा देते हैं, अब बोल देती हूँ मैं कुछ और। यही सेम चीज़ एग्जाम में भी होता है, पढ़ते कुछ और हैं और लग कुछ और जाता है। तो गलत चीज़ मत पढ़ना, सही नहीं है। और आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों जाते थे, मतलब इसके बारे में इसमें से क्या चीज़ जो है ना गलत लिखी है। तो सबसे पहले तो गलत के लिए आपको सही पता होना चाहिए। तो वे आसपास के पौधों और फलों और जानवरों को खाकर समा-, समाप्त कर देते थे। क्या ये गलत वाला बताना है, याद रखना। जानवर एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, पेड़ और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते थे, वे एक जगह तलाश कर रहे थे जहां राज्य स्थापित कर सकें। बताइए क्या होगा इसमें, हमारा क्या चीज़ गलत नहीं है। आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों जाते थे, इसका रीजन पूछ रहा है। तो वो ऑब्वियस ही बात है कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाएंगे, क्यों? क्योंकि ताकि अगर एक ही स्थान पर रहेंगे तो सारी चीज़ें समाप्त हो जाएंगी खा पी के, ये तो होगा नहीं। प्लस वो जाते ही थे तो ये तो बात हो-, जानवर एक जगह से वे दूसरी जगह पर भी लेकर जाएं करेंगे, अब जहाँ जाएंगे वहाँ तो लेकर ही जाएंगे ना। पेड़ और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते थे, ये भी एक रीज़न है। मान लो इस जगह पे आप जहाँ पे रह रहे हो और कोई दूसरे, आप जैसे कि हम नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट से कंपेयर कर सकते हैं, तो अलग अलग जगह पे सब फल फूल का मौसम भी अलग होता है, तो ये सारी चीज़ें सही हैं। गलत क्या है कि वे एक जगह तलाश कर रहे थे, कॉन्ट्राडिक्ट है। यहाँ पर बात हो रहा है कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे और यहाँ पर लिखा है कि एक जगह ही तलाश कर रहे थे। जिसे ना भी पता हो वो भी आराम से कॉमन सेंस से आराम से इसको कर सकता है। तो गलत तो यही है, वो जाते थे ना कि तलाश कर रहे थे कि भाई हमको एक जगह रहना है और हमको अपना किंगडम जो है स्टैब्लिश करना है, ऐसा कुछ नहीं था। Four option will be right. Nine question, Arya Samaj की स्थापना किसने की है? और ये तो एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन आ गया है क्योंकि ये हर जगह पूछता है। यूपी टेट उठा लो, सुपर टेट, बीपीएससी, और आर्य समाज मतलब सभी का एक तरीके से आप इस तरीके से सोचो तो आर्य समाज की स्थापना किसने की होगी, वो है स्वामी दयानंद सरस्वती। ब्रह्म समाज की स्थापना की है राजा राम मोहन रॉय। अब ये दो नाम आप मुझे बता दो इनके बारे में कुछ, ठीक है। तो अभी हमारा तीसरा राइट हो जाएगा। चलिए दस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। ज्योतिराव फुले ने अपनी किताब गुलामगिरी अमेरिका के लोगों को क्यों समर्पित की है, इसका रीजन बताइए। और जब हम इनके बारे में पढ़ रहे थे तभी मैंने आपको बताया था कि इन्होंने क्यों अमेरिका के लोगों को समर्पित किया। इसका एक ही रीजन था, क्योंकि अमेरिका में दास प्रथा खत्म कर दी गई थी, ठीक है। इसके प्रकाशन से कुछ साल पहले अमेरिका में दास प्रथा खत्म कर दी गई थी, इसीलिए इन्होंने अपनी किताब गुलामगिरी को अमेरिका के लोगों को समर्पित किया। और कोई ऐसा रीजन नहीं था। आर्थिक मदद के लिए नहीं ये कर रही थी, ना ही ये चाहती थी कि जो अमेरिकी अश्वेत हैं वो नागरिक अधिकार आंदोलन लड़ा, ये भी कोई रीज़न नहीं था कि वो अल्पकालिक भ्रमण कर भ्रमण पे गए थे। जस्ट पहले ही जो है दास प्रथा खत्म हुआ था, तो उन्होंने इस तरीके से उसको डेडिकेटेड कर दिया कि ठीक है इससे समर्पित है। तो ऑप्शन नंबर टू। इलेवन फिर से मैच ऑफ द फॉलोइंग है, ये हमारे ग्यारह है और अभी हम पढ़ ही रहे थे। तो इस तरीके से इसमें से ये तो मैं डेफिनेटली बोल सकती हूँ कि ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना कि आप एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना हर बार पूछेगा। तो मैं सभी को बोलना चाहूँगी कि आपको इसको रट लेना है, याद कर लेना है अगर आपने नहीं किया है तो, ठीक है। तो चलो ग्यारह का क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले सत्य शोधक समाज आपको पता होना चाहिए, ज्योतिबा फुले, ठीक है, नाम रट लो तो ए का तो तीसरा होगा, जहां जहां नहीं है उसको हम काट देते हैं। ये खत्म, ये भी खत्म। सतनामी आंदोलन, मतुआ पंथ, स्वाभिमान आंदोलन, बताइए। इंग्लिश में भी दिखाने की कोशिश करती हूँ बट पूरा नहीं दिखेगा। चलिए ठीक है, ये तो आसान सा है। तो एक हो गया आपका ज्योतिबा फुले। सतनामी आंदोलन घासीदास, और मैंने पढ़ाते समय बोला था कि याद कर लो, ये हर बार पूछेगा। तो हमारा ए का तीसरा, बी का दूसरा, बी का पहला कहाँ पे है देख लो, ये वाला राइट हो जाएगा, ठीक है। फिर मतुआ पंथ आपका जो हरिदास ठाकुर हो गए, और स्वाभिमान आंदोलन आपका ईवी रामास्वामी नायकर। तो हमारा इसमें से दूसरा आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इसको अपने कॉपी में नोट कर लेना, चारों के चारों।
ट्वेल्व क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा किसने बुलंद किया है? और मुझे नहीं लगता है कि जिसने भी पढ़ा होगा थोड़ा भी वो बता ना बता पाए। तो ट्वेल्व का क्वेश्चन है, वही है बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। इन्होंने ही बोला था कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। Four option. थर्टीन क्वेश्चन देखिए, शुरुआत में महात्मा गांधी नमक आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी के पक्ष में नहीं थे। निम्न में से किसने उन्हें महिलाओं को आंदोलन में जुड़ने की स्वीकृति देने के लिए मनाया? कि आप भी अलाउ कीजिए वुमेन्स को भी, किसने मनाया था बताइए? कोई नहीं है, सरोजनी नायडू हैं, और वो भी तो गई थी, आपने फोटो भी देखा होगा जब हम हिस्ट्री का पढ़ रहे थे, ठीक है। तो सरोजनी नायडू जी ने बोला था कि आप वुमेन को भी इसमें ज्वाइन करिए, मतलब जुड़ाई, जोड़िए। और पहले तो वो नहीं चाहते थे कि महिलाएं जुड़ें, बट फिर बाद में वो मान गए। किनके कहने पे? सरोजनी नायडू। और इन्हों ये 1925 में कानपुर में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्ष भी रही हैं। ऐसा ये भारत पहली भारतीय महिला है, ये भी क्वेश्चन पूछता है, तो हमारा फोर हो जाएगा, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन फिर से आप देख सकते हो कि ये मिलान करना, ये सारे क्वेश्चंस ना बहुत आते हैं। निम्न में से कौन सा संयोजन सही सुमेलित नहीं? एग्जाम में ना ऐसे अंडरलाइन कर देना नहीं पे, नहीं तो इतनी तेजी में हम लोग सही वाला करके चले आते हैं। सही नहीं है, इस पे ध्यान देना है। पहले तो आपको पता ही है कि जो माउंटबेटन था वो भारत का अंतिम ब्रिटिश वायसराय था, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ये सही है, ठीक है। और उसके बाद से अगर आप देखें तो भीमराव अंबेडकर भी जो जो हैं वो भारत के पहले कानून मंत्री थे, ये भी सही है। और कांग्रेस का बॉम्बे बॉम्बे अधिवेशन ये भी सही है। सीधी कार्रवाई दिवस ये 15 अगस्त 1946 को नहीं है। अगर मैं इसको इंग्लिश में दिखाना चाहूँ तो ये है हमारा डायरेक्ट एक्शन डे, ये 14 को नहीं है, I think fifteen को नहीं है, 14 को है, मुझे डेट याद नहीं आ रहा है, बट ये लाइन गलत है, दूसरा गलत है, not matched correctly, बाकी के तीनों सही हैं, ठीक है। तो हमने ये आंसर कैसे फाइंड किया आप देखो, कई बार क्या होता है ना कि हमें सही चीज़ें पता होती हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि पहला सही है, ये भी सही, ये भी सही है, तो फिर अगर ना भी पता हो ना तो भी अपने आप आंसर आपके सामने खुद दिखने लगेगा। अब मुझे ये डेट नहीं याद है, फिर भी मुझे ये तो पता है ना कि मेरे ये तीन तो सही है, तो गलत वाला यही हो सकता है, ठीक है। तो फोर्टीन का आपका दूसरा, सेम यही टेक्निक आपको एग्जाम में यूज करना है, जो पता है नहीं पता है कुछ सब कुछ मिला जुला के आपको आंसर निकालना है, ठीक है। फिफ्टीन देखिए, निम्नलिखित परतों में से वायुमंडल की कौन सी परत उल्का परत में उल्का पिंड जल जाते हैं? स्ट्रेटोस्फीयर आपको पता ही है, समताप मंडल, मौसम संबंधी घटनाएं नहीं होती हैं, प्लेन वगैरह इसी में चलते हैं। क्षोभ मंडल जिसे ट्रोपोस्फीयर बोलते हैं, यहाँ पर सबसे निचली लेयर है और यहाँ पर मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं। अब बच गया ये दो खत्म, तीसरा चौथा। अब इसमें से क्या हो सकता है? जो मीजोस्फीयर होता है ना, इसी परत में आकर जो मीटरॉइड है वो आकर जल जाते हैं, ठीक है। रेडियो तरंग से कुछ भी क्वेश्चन पूछता है तो वो आपका थर्मोस्फीयर होगा, बट जब भी उल्का पिंड जल जाते हैं किस परत में, तो वो हो जाएगा आपका बहिर्मंडल, मीजोस्फीयर। और थर्मोस्फीयर रेडियो तरंगों से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आप यहाँ पे तीसरा कर सकते हो, बट अभी के लिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर।
ठीक है, चलिए 16 ज्योग्राफी का क्वेश्चन, देशांतर यामोत्तरों के विषय में निम्न कथनों पर विचार करो। एक बार हिंदी इंग्लिश बहुत ही दूर लिखा हुआ है 16 तो पॉसिबल नहीं है, एक इंग्लिश भी बोल देती हूँ। लिखा हुआ है consider the following statement about longitude, तो आपको लॉन्गिट्यूड से रिलेटेड करेक्ट ऑप्शन बताना है। ठीक है, तो लॉन्गिट्यूड के बारे में इसमें से कौन सी बातें सही हैं आप बताइए। पहले तो ये बात तो एकदम सही है कि जो सभी लॉन्गिट्यूड की लंबाई समान होती है, ये बात एकदम सही है। ठीक है, उसके बाद से प्रमुख जो यामोत्तर है उसका मान जीरो डिग्री देशांतर होता है, ए बी सही है, बट भूमि भूमध्य रेखा सिक्सटी डिग्री देशांतर यामोत्तर को निरूपित करती, ये बात गलत है। तो हम जाएंगे पहले के साथ। ठीक है, अगर आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आती है तो आप मेरा प्लेलिस्ट ज़रूर देखना एनसीईआरटी वाला, क्योंकि विदाउट आप एनसीईआरटी अगर सोचोगे ना कि आधे घंटे के क्लास में आपको सब कुछ समझ में आ जाए तो वो नहीं हो सकता। ये तो एक तरीके से जो जिन लोगों ने पढ़ा है ना उनका रिवीजन चल रहा है। ठीक है, सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखिए, उष्णकटिबंध क्षेत्र सबसे अधिक उष्मा क्यों प्राप्त करते हैं? Torrid zone receiving maximum heat, why, ये आंसर बताना है। क्योंकि जो सन है ना वो एग्जैक्टली ओवरहेड होता है at least once in a year tropical region, मतलब जो ट्रॉपिकल रीजन है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में कम से कम वर्ष में एक बार सूर्य ठीक सिर के ऊपर होता है। मान लो आप यहाँ पर हो, आपके सर के ऊपर ही सन हो, तो सबसे ज़्यादा उष्मा तो होगा ही ना। तो वही सेम चीज़ यहाँ पर पूछी गई है कि क्यों ऐसा होता है, मैक्सिमम हीट जो है वो उष्मा क्यों प्राप्त करता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। तो इसका सिंपल सा रीज़न है, एक बार वो सूर्य ठीक सिर कर सिर के ऊपर होता है। पहला, ये नहीं है कि पृथ्वी झुक गई है, घूर्णन हो रहा है या फिर रिवोल्यूशन हो रहा है, ऐसा कोई रीज़न नहीं है। पहला सही है। एटीन क्वेश्चन जो कि मैं बोलती ही हूँ कि ऐसा एक क्वेश्चन आएगा ना भी आए, ऐसा भी होता है, पिछली बार तो नहीं आया था I think. तो इस तरीके के क्वेश्चंस में आपको थोड़ा बहुत बस कैलकुलेशन करना होता है, कुछ चीज़ें याद करनी होती हैं तो आप कर सकते हो। अदरवाइज मैं इसका राइट आंसर अभी, अभी आपको बता देती हूँ ताकि आप सॉल्व करें तो आपको समझ में आए। पहला है और इसमें पूछ रहा है कि भारत में केंद्रीय सरकार के कार्यालयों के खुलने का समय इतना है और देहरादून के समीप अड़सठ डिग्री पूरब देशांतर पर दिसमपुर के समीप इतना लिखा हुआ है, तो केंद्रीय सरकार के कार्यालयों के खुलने का स्थानीय समय क्या होगा? वही प्लस माइनस करना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आप इसको कर सकते हो। ठीक है, पहला हो जाएगा। 19 देखिए, which are the cities connected by golden quadrilateral, कौन से शहर स्वर्ण चतुर्भुजीय चतुर्भुजीय मार्ग द्वारा जुड़े हैं, बताइए। देखो ये तो मुझे नहीं लगता कि किसी को ना पता हो। आपका दिल्ली है, मुंबई है, चेन्नई, कोलकाता है। ठीक है, इसमें गुवाहाटी आके गलत कर दिया और इसमें आपका कांडला ने गलत कर दिया और ये तो गलत ही है, तो एक ही है और ये याद रखना है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। अब जैसे मान लो ये मैप ऐसे रफली बनाते हैं, यहाँ पे हमारा दिल्ली है, ठीक है। और यहाँ पे आपने देखा होगा हमारा गुजरात के थोड़ा सा नीचे इस साइड में ऐसे महाराष्ट्र है, चेन्नई तो आपको पता ही है यहाँ पे है, और कोलकाता हमारा यहाँ पे है। तो अब हम इसको बना लेते हैं गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल कैसे होता है, ये देखिए ये बन रहा है ना, तो यही आपसे पूछा था। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। तीसरा ट्वेंटी, फिर से आपका मैच ऑफ द फॉलोइंग है। आ, इस मिलान करें और सही उत्तर का चयन करें। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, और मुझे लगता है कि मैंने इसको कई बार करा दिया होगा और आपको अब याद भी हो गया होगा। इसका हो जाएगा हमारा, एक मिनट इसको थोड़ा सा और छोटा करती हूँ। हाँ, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती ये हमारा हो जाएगा भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, मध्य अमेरिका। ए का तीसरा एलिमिनेट कर दो, ये तो नहीं होगा। ए का तीसरा, ये भी खत्म, ये भी, ये भी, एक बच गया है दूसरा। और आपका उष्णकटिबंधीय सदाबहार आपका भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास। सी का हो जाएगा हमारा शीतोष्ण सदाबहार दक्षिण पूर्वी अमेरिका। ये आपसे पूछ रहा है इसकी स्थिति, ये जो वन है इनकी स्थिति क्या है। और वैसे आपका शीतोष्ण का तो जो बच गया है, क्या बचा है, हाँ फोर वाला बच गया है, उत्तरी पूर्वी अमेरिका, चीन, न्यूजीलैंड, चिली। तो ये आपको याद करना ही होगा कि किसका कहाँ कौन सा स्थान है, कहाँ पर स्थित है, अदरवाइज आपको कंफ्यूजन हो सकता है इसमें। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बीस का सेकंड, ठीक है। चलिए तीस क्वेश्चंस में से बताना जरूर कि आपने कितना स्कोर किया है। ये हमारा ट्वेंटी वन। सही विकल्प का चयन करें। तो पहला लिखा है कि जो एंडोजेनिक फोर्स होता है ना, अंतर्जनित बल, कभी-कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं, जी हाँ। और दूसरा लिखा है कि भूकंप और ज्वालामुखी जैसे आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है, जी हाँ, इसी के वजह से तो होता है। तो ये तो दोनों ही बात एकदम सही लिखा है, व्याख्या भी सही है। पहला जाएंगे हम ट्वेंटी टू, बाईस देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि कौन सा कथन सही है। अभी मैंने आपको बताया क्षोभ मंडल, इसमें ओजोन गैस की परत नहीं पाई जाती है, समताप मंडल में पाई जाती है, तो इसको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। समताप मंडल में अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्का पिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं, वो आपका समताप नहीं था, वो आपका मीजोस्फीयर था, तो ये भी आपका गलत है। मध्य मंडल, इस परत में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान अत्यधिक तीव्रता से नहीं बढ़ता है, कम हो जाता है, ये भी बात गलत है। बाह्य वायुमंडल, अभी मैंने आपको बताया था ना थर्मोस्फीयर, कहीं पर भी रेडियो तरंग की बात होगी तो आप समझ जाना कि वो थर्मोस्फीयर की बात हो रही है, ये बात एकदम सही है। बाह्य वायुमंडल थर्मोस्फीयर में रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः परावर्तित कर दी जाती हैं, रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, ठीक है, बैक। तो हमारा सही क्या है, बाकी तो सब गलत ही है, सही यही है हमारा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री देखिए, इंसोलेशन की बात हो रही है, देख, आप देख सकते हो, in, choose the following statement about insolation and choose the correct options. तो इंसोलेशन मतलब आतपन के बारे में आपको चीज़ों को बतानी है कि क्या सही है। चलिए, तो आतपन के बारे में कथन पढ़ो और सही कथन का चुनाव करो।
हमारा ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 23 है, याद रखिएगा। तो पहला तो लिखा हुआ है कि सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है, जी हाँ, उसको हम कहते हैं इंसोलेशन, बात सही है। और आतपन की मात्रा और प्रबलता दिनों में, ऋतुओं में और साल, साल भर बदलती है, ये भी बात सही है। आतपन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ती है, ये गलत है। A and B is right, okay, first option will be right. Twenty four, twenty four का देखिए, एशिया में भारत के किस यातायात के साधन का सबसे बड़ा जाल है? <laughs> जाल का मतलब which means of transport of India has the largest network in Asia. सड़क, रेल मार्ग, जल मार्ग, पाइपलाइन, किसका ज़्यादा कनेक्शन है, नेटवर्क किसका ज़्यादा है, ये आपसे पूछ रहा है सबसे बड़ा। तो वही है रेल मार्ग, रेलवेज, दूसरा हो जाएगा। 25 देखिए, 25 इसमें लिखा हुआ है कि दिए गए कथन के लिए सही विकल्प का चयन करो। मानव एक विशेष संसाधन किस कारण है? कौशल, ज्ञान, प्रौद्योगिकी, व्यक्तित्व। हम जो ह्यूमन है वो क्यों, किस वजह से एक स्पेशल रिसोर्सेज है, ये कारण पूछ रहा है किस वजह से। एक तो स्किल की वजह से तो है ही, और ज्ञान की वजह से, यही दो हैं। प्रौद्योगिकी, व्यक्तित्व ये नहीं है, क्योंकि हमारे अंदर स्किल्स हैं, नॉलेज है, तो एक तरीके से मानव एक विशेष संसाधन है इन दो रीजन की वजह से। तो A and B will be right. Twenty six, twenty six में देखिए लिखा हुआ है, दो कथन पे विचार करो, सही का चुनाव करो। धात्विक खनिज मुख्यतः अवसादी सेल समूह में पाए जाते हैं, ये बात एकदम गलत है। खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम भी अवसादी स्तर में पाए जाते हैं, और जब हम चट्टानों के बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने आपको डिटेल में चीज़ें बताई हुई हैं ऑलरेडी, आप क्लास जरूर देखना। तो ए गलत है, बी सही है, तो हम जाएंगे 4 के साथ। 27 देखिए, 27 में लिखा हुआ है कि वृक्षों की उन कतारों को क्या कहा जाता है जो मृदा को अपरदन से बचाने हेतु वायु की गति को रोकने के लिए लगाई जाती है, एंड उसे एक लाइन में बोलते हैं शेल्टर बेल्ट, बस आश्रय पट्टी, ताकि बचा के रखें वायु की गति से, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा दूसरा। 28 देखिए, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित वैल्यूज, जो विश्वास हैं, जो विचार हैं, जो लक्षण हैं, वन जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाती है, उसको क्या कहते हैं? तो ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इंग्लिश वाला भी एक बार दिखाई देती हूँ। Values, belief, ideas, characteristics passed from one generation to the next is called. क्या वो कस्ट, क्या ये कोई रीति रिवाज है, कोई एथनिसिटी है, या एसिमिलेशन है, या एक कल्चर है? ये एक कल्चर है, एक संस्कृति है। तीसरा हो जाएगा।
ठीक है, संस्कृति। ट्वेंटी नाइन देखिए, और एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगी कि कई बार क्या होता है कि जो इंग्लिश वाले ऑप्शंस होते हैं, मतलब जो लिखे होते हैं वो करेक्ट होते हैं और हिंदी वाला कुछ गलत सलत सा लिखा होता है, तो उस चक्कर में क्या होगा कि आपको ज़रूर पढ़ना होगा इंग्लिश वाला भी। कई बार ऐसा हुआ है कि जो लोग हिंदी को ही गलत, हिंदी मान लो गलत लिखा है, गलत समझ के कर दिए, उनको नंबर नहीं मिलता है। बट जिन लोगों ने इंग्लिश को भी पढ़ा है और वो देख लेते हैं कि यस कुछ कुछ वर्ड्स के मिस्टेक होते हैं, तो ऐसा कई बार हुआ है। मैंने सोचा आपको बता दूं। जैसे कि क्वेश्चन है कि identify a behaviour situation which reflects prejudice, मतलब इसमें से एक बिहेवियर, एक सिचुएशंस को आपको आइडेंटिफाई करना है जो कि जो पूर्वाग्रह है उसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, मतलब उसको प्रतिबिंबित कर रहा है। समझ रहे हैं ना, प्रतिबिंबित, रिफ्लेक्ट का मतलब क्या है, जो उसको एक तरीके से दिखा रहा है। तो चलो हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ते हैं। Giving pre preferential treatment to English speaking people, अंग्रेजी बोलने वालों बोलने वाले बोलने वालों को व्यवहार में प्राथमिकता देना। तो आप मुझे बताओ क्या ये आपको लगता है ये कर तो रहा है प्रेजुडाइज को रिफ्लेक्ट, मतलब कोई हिंदी बोलने वाला है तो आप उसको प्राथमिकता नहीं देंगे, अंग्रेजी बोलने वाले को व्यवहार में आप प्राथमिकता दे देंगे, तो ये तो कर रहा है, तो ए तो होगा ही। Making friends with people of one's own caste and religion only, ये ओनली की वजह से गलत हो गया कि केवल आप अपने धर्म अपने जाति के लोगों को मित्र बनाएं, तो ये भी हो सकता है। ए एंड बी तो होगा ही। अब हमारे पास नीचे भी देखना होगा कि क्या दो दो तीन तीन कैसे पेयर बने हैं, तो ये रहा दूसरा हमारा सही हो जाएगा क्योंकि इसमें ए एंड बी यहाँ पर मिल गया है। बाकी आप देखो separate queue for females and male, ये रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है क्योंकि महिलाओं के लिए पुरुषों के लिए अलग अलग आपने लाइन बनाई है, तो एक सेफ्टी के लिए बनाई है, यहाँ पर कोई पूर्वाग्रह प्रतिबिंबित नहीं हो रहा है। दूसरा paying homage to place of one's own religion, कि जो मान लीजिए कि जैसे कि हिंदी में लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, अपने धर्म के पवित्र स्थलों का सम्मान करना, ये केवल वर्ड यहाँ पर गलती से प्रिंट हो चुका है, ठीक है ना, इस पर ध्यान मत देना आप, इसलिए मैं बोलती हूँ कि इसी तरीके से क्वेश्चंस पूछता है। Paying homage to place of one's own religion, मतलब अपने धर्म के पवित्र स्थलों का सम्मान करना, तो यहाँ पर भी कुछ प्रेजुडाइज को प्रतिबिंबित नहीं कर रहा है। हाँ, इस पे मत ध्यान देना, इसलिए मैंने बोला कि हिंदी इंग्लिश दोनों जरूर पढ़ें, क्योंकि आप खुद सोचो ना कि तीन ऑप्शंस तो दिए ही नहीं है ना यहाँ पर, कैसे तीन ऑप्शंस को हम करेक्ट करें, इसका मतलब कुछ मिसप्रिंट है इसमें। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा केवल ए एंड बी। हाँ, ये जरूर है कि अगर यहाँ पर आप कहीं पर भी ओनली देखो लिखा नहीं है, ओनली लिखा होता तो हम गलत कर सकते थे, बट हिंदी में लिख दिया है तो ये होता है, ठीक है, आपको देख कर करना होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा। थर्टी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। निम्न एक मिनट, हम्म, निम्न कथनों पर विचार करो और बताओ कि इसमें से क्या सही है। कोस्टारिका को मध्य अमेरिका का सबसे स्वस्थ देश माना जाता है। जी हाँ, और कोस्टारिका की सरकार ने सेना पर खर्च करने की बजाय साफ व सुरक्षित पानी, सफाई व पोषण पर खर्च करने का डिसीजन लिया है, तभी तो उसको सबसे स्वस्थ देश माना गया है। तो बात भी सही है, एक्सप्लेनेशन भी एकदम सही है। तो हम जाएंगे फर्स्ट के साथ। ए तथा बी दोनों सही हैं तथा बी सही व्याख्या करता है ए की। First will be right. तो ये आपने देखा हमारे तीस क्वेश्चंस हो गए हैं, तीस मिनट I think लगा होगा बस। ये रहा थर्टी क्वेश्चंस हमारा हो गया है। बाकी जो भी डाउट्स हो आप मुझे बताना, एंड जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपका मन हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.